कबीर जी वा जाओ तब कबीर जी रो रहे जो सुख सादू संग में सो सुख वैकुंठ ना होई रो रहे कबीर दार जी के जो सुख सादू के संग में है वो वैकुंठ में भी नहीं है और आज आपने ये गुलावा बेज दिया, राम गुलावा बेज ये दिया कबीरा रोई, जो सुख साथु संग में सो सुख वैकुंठ ना होई, उसी बात को लंकी में उपदेश आप सुन रहेंगे वहाँ पर कहते हैं कि तात स्वर्ग अपवर्ग सुख धरी, तुला एक अंग, तुलन ताहिश कल मिली, जो सुख लवसत संग, वह कहते हैं कि इस जगत के अंदर, अगर तुला दाना तेरा में तुला, उसी की बात कर रहेंगे, दो जना पलड़ा होए, एक तु एक पलड़े के अंदर, जगत के सा सुख भी आ गया, मोक्ष का सुख भी आ गया, उस सभी सुखों का फल एक पलड़े में रख दिया ज दुना जाये, जीवन बीह वह सारे सुख जो मोक्ष के हैं सवर्ग के हैं, वो सारे सुख मिलकर उस लव मात्र ससं के सुख का जो फल है उसकी तुलना कर नहीं सकते हैं तात सर्व एक उसका शाय तोलना की जाए लेकिन सत्संग का जो सुख है वो इस मोक्षिय सुख से भी बड़ा मदूर और इसलिए तो कहते हैं कि दास कवीरा रो रहा है साथ संग में जो सुख है न वही कुंट में भी नहीं है कि रुदारण क्या दे रहे हैं एक गड़ी आधी गड़ी आधी में पुनियां कोई व्यक्ति सका निर्मान होता है निर्मल होता है और साथ साथ उसका चरित्र सुधर्वी सकता है पुदारण वाल में जीवन में कुछ शण नारजी का ससंग क्या कर लिया चेतन चरिता मरित पाद्रीने राम अवतर रजी थ्योनों जिद्या लिलाई लिखिना की वाल में कीजिए अज सत्संग नों प्रभाव से वक्त कि जीवन ने अंदर थोड़ों कई समय सत्संग में मड़े जाएने खवर रहते हैं अपने शूप राप्त करे गया शलिए पर सत्संग में बता जाने वाली सभी बातों को अगर हम ध्यान से सुनते हैं उसके मन लगा कर सुनते हैं तब यह संसार में से हमारा मन अथकर जिसको बास्तिक प्राप्त करना चाहते उस भगवान के धाम को प्राप्त कर सकते हैं अगर हम संसार में रहते हुए सट्संग को नहीं सुनते हैं तब मन के अंदर संसार के प्रतियाकरशे बढ़ेगा अगर संसार से निकल कर संसार में रहते हुए कर हम सत्संग का प्रभाव सत्संग में बैटेंगे तो उसके प्रभाव से मन सत्संग से कर दो कि क्रिश्न के धांड तक कहुंचेगा उसी बात को विरुद दिशा में कह रहें है कि यदी हम सत्संग न करते हुए संसार में भ्रमण कर देंगे तो जबावी की मन जो है संसार की और खीचा चलेगा संसार से इसका आकर्शन बढ़ेगा और ये संसार का आकर्शन भेक्ति को बिनाश की और ले जाता है कि अब बस इसलिए कहते हैं कि संसार रुपी अगनी में अगर हमारे मन को निर्मल बनाना है संसार रुपी नदी के अंदर हमारे मन को इस तरह नहलाना चाहिए, जिससे ये मन निर्मल होता है, शात होता है, मन के अंदर जो विकारों की अगनी है वो अकनी एकदम शालत पह जाती है जो सत्संग का प्रभाव है भक्तों हम कहीं बार सुनते गणायम के कि आनंद क्या चाहिए मन नी अंदर आनंद से मंदी रजावन उसे बगवान तो मनमा जिसे उसी तरह आनंद है मन में ही आनंद है लेकिन उस मन के ऊपर हमने मोह रुपी एक संसार की चादर चारों तरब से लपेट कर रखी एक मन है उसकी चारों तरब हमने एक चादर लपेटी है जो मोह रुपी और सत्संग घक्तिको उस मोह रुपी चादर से उठाकर मन को प्रफुलिश करता है जिस मन के अंदर आनंद जुपा है आनंद भीतर ही है लेकिन उस भीतर के अंदर जो मन के अंदर जो मोह की साखल की जो चादर है उस चादर को सट्संग हटाता है जैसे एक मुर्ति का प् Jeremiah को एकदम टीप टीप कर उसकी गंदकी को साफ करते हैं कि मुर्ति बनाता है उसी तरह सत्संग हमारे मन को उसमें जो भी गंदकी लगी है काम क्रोध लोग मों की उस तभी गंदकी को निकाल कर एक निर्मल चित को प्रदान करता है और एसा सत्संग आज जीवन के अंदर देखा जाए तो बहुत ही दुरुलब है वैसे है सुलब लेकिन हम ने इसको दुरुलब बना दिया है मेसेज मोटले वक्तों कि आजे मंगलवार चे सत्संग शे अंद तोई प्यक्तिनुम कर्म वह होई ने वागी बाज उपड़ता है ग्रति सत्संग मन क्या कोक्नों फोन आवे बीजा का में गणाने वाड़ा तो लावादे करने नहीं देता अंदर इतना कर्म ऐसा है उसी कर कर्म तो कर्मा अप्त येकल तश्यदेवश्य सेवा पस वही कर्म को गर्वान के और अंगीत कर देते हैं जिससे हम भगवान की भक्ति में लग सकते हैं कर्म किये भी नाम रव नहीं पाएंगे सवे मन कृष्ण पदार विंदम हम रेश्माराद अपने इसे इंद्रियों से भगवान की सेवा करने जिसे हम कर्म कलते हैं और ये कब सुलब होता है जिस पर भगवान राम और कृष्ण की क्रिपा होती है ना भक्ति उसी को ये सत्संग प्राप्त होता है बिन सत्संग वि क्रिपा बिन शुलब नसोगी जिस पर भगवान की क्रिपा होती है कोही व्यक्ति सत्षन को प्राप्त कर सकता है कि गणा इतनी वया जाए पन भुबारे नंदर मों आगे क्रिपा नहीं है राम की जाओं उसे पन जवाए तो ने कि टिकी डॉइन पड़ी रहें कथावनी भाग्य भुड़न बढ़ा होई तो भाग्य को सुधारता है जिक नामानिक एक ही महामंत्र अगर हम कृष्ण के नाम को प्रती दिन जीवन में गाते हैं तो इस भाग्य को भी उन बदल सकते हैं कि देने वाले कौन है यही भगवान जिव के लिए क्या अच्छा है बुरा है जिसको कίνig सब्सेजितREAM कि अच्छा क्या क्या एक सब dog mat और जिसको जो चाहिए हो मैं प्रतान करता हूं पर हम भगवान के नाम को लेकर ऐसी सुन्दर बुद्धी मांगेंगे कि हम भी उसकी सेवा में सत्संग में जा पाया तो पुष्च देंगे इसे नामों से भगवान को रोज प्रातना करने जगे प्रभु जीवन में जब यह अखिया बंद हो जाए सोना है मतलब 24 गंटा जब खतम हो जाए उससे पहले कुछ शन आपके नाम में आपकी लीला में आपके वक्तों के संग में कुछ शन पीते जाए तब यह जीवन की स्थार्थत कमाने जाएगी पर सत्सन में क्या होता है राम कथा कंदी काम देगाई उसी भगवान राम और कृष्ण की कथा जो वास्तों में इस जीवन में इस कल्यूग के अंदर एक कल्प रुक्ष के समान है भगवान की कथा जिसका आशे लेकर व्यक्ति सभी कामनाओं से मुक्त हो सकता है पर ऐसे कामनाओं को मुक्त करने वाली अम्रुत में नदी भगवान राम और कृष्ण की कथा किस संसार वेक नदी की रुप में प्रवाइब उसका आचमन करेतर उसमें स्नान करकर व्यक्ति अपने मन को वगवान के लगा करता है वक्तों सब नए साल में है दिवाली गई नवा वरेश्मा सेगी घणा घणा मन नी इंदर विचारो लएने बैठा आशू आम करेना कुन ओलो करेना कुन गईव वरेश जे गिवई गिवन अटलोँ चालो मसीं चालो दर्या रोंज चालो करती जेख बीचारों ती आपको कि इसी बिचारों नव COP वरेश पाइने बैठा के विचारता हाश्व goes from कि हम ससंग यह अपने घणा की रख घणा टाइम ती चालतो यह वह से गणा घणा अपने तीर थी आत्र में जी यह बाद गंगा जी माना यमना जी माना तोई तारो रामतने के मनों देखा कि हम प्रेम के मनत्था तो कि ने जाओ जी देखाड़ो मतलब कि हम जाशु आलास तोई नची देखाता है सत्सं करवा वाला निया वाच्छो निथी करता है निदू वह से बात देखाड़ो तोई आपने कथा रुपी का सागर मा बेठा चे नदी मा बेठा चे तोई आभास कम नथा तोई घ्रा अचान वह से नथे न सागुसरा जेए जाँ कि योध्या मा जाए चित्रकुट मा जाए आप्ट है को कि बचे में मा जाए के सब्सक्रादिशम करने करते हैं तो आया केम फेर सीच्छ नेंब ही चित्रकुत्मा जाए जए एकर योधियमा जाए शेटियमा जाए सिस्च्छ नहीं जाए खुआ तो बोला रहा के गंगा अली रहा टांके आय। शुम्भाय क्यम चाले से बस गपाटामा जन्नों जीवन हो यह अयर यह विचार करें कि दंगामा नाशु नाम कर्चुन यम्लाना कीनारे बगोने लीला करीती न्याय अपनने अउसर मलोशे रमशुने नाशुने रास कर्चुने इचित्रगुटमा अयोध्यमा बद्य अपजो चुद्ध दीवाले विचारों ही जाता है जेवी रित्या उद्धालों पर हम जो के आए ती आपने गाटी मा टिंगान जैवीशी भी केसी हूं काम लक्ष हूं से धन कामना धन प्राप्ति जे कामे ग्यास हैं घड़वा माते लक्षी इसे न्याजन न्याजन न्य कहती ně जैने कि आ ईसे प्रैंप्ति करों में माते निया क्रिति निया जैने ज्तव समय न बरगाथ करूं में तो sowid G printing डावत कर से लक्ष और आपने न्या जनिते अपनी जरे कथा माँ यह जो सकना कुई एट वर्यु शांति यहास अधर्यु घासे हमार युड़ कथा मैं न्यात्रा अबन अधर्यु ठोड़ित कटला आपने मोख लिन लोको और आपने गाजन रिलाइस था तो यह गणी वाल आपने टीकिट थोड़ीक मोड़ी सो दन तेरेशनी जी क्या है पुनम नम्नी वह विजाए करें से लोको आपने पास खरियाद नहीं अ करें है यह जीवन जीवफ है कि लो को वारं वार उआख्रे भीएंडे करें सिक तीकिट यहालिक राहो हुँ आपनों केरेक्टर नहीं हो इक आना योजी को गठवाड़ी राज जी हो गठवा देम मोकल भी अब तो सत्संग नो अभाव अन्य भक्तों विचारज करवाम आवे तो आपने जीवन दिर विचारो तो गणा केड़ आपन संतों एक विचार करवान की दूश्कायू लाखों गयाने तू बण जवानों ए मुरक मन माहि चार आवर विचार करवानों से बागत फैक्टरेन जीवन तो इविचारम मज़ वियू जाए जे पशी जय मढवानों से हच्च विचार आना पशी जीवन शे उन्रुत्य पशी काइक तो जीवन छे इक वव मल शे एना तू पन जवानों मुरक थोड़क तो मनमा विचा अन्य एना अपर आजनों आपनों विचार जुनत्य पसोनुए। इजा घणा घणा विचार आपने तरहे। पन जया वास्तलिक जावानुसे जय बद्धा जाने से। बद्धाने कोपने कोपनी सम्षानेत्रमा ज्याज हुशु। अपड़ा सगा होय, सबंधी होय, ओल्खांडा कोईनी कोईनी सब यात्रमा अपड़े अवश्य ज्याजु। अपने ठाशडी उपर सुतेलों मानस अपने शो शिखवाड़े से। कोईदी विचारगी रोईना उपर, विचारशब दोब्रब्र बोली दिया से। जैने अपड़े लेन जाते होई अपने हुँ शिखवाड़े दिया से। अपने मुई के आपड़े अन्तिम मन्जिल, अन्तिम लक्षूदी मुक्वा जाय भीशे। अलता अलता आपड़े हुँ विचारता होई शरीर ने अपने अन्तिम जग्ये मुक्वा जाय रिया से। जै चीतानी बादची। शरीर चीता है। बद्दान मनमें एका जुचारगी के आपड़े अन्य शम्चाने लेय रिया से। जै व्यक्तिनों वास्तवित अन्तिम से। कौनी माड़े। इता वय गिन से। शुच जीवतावड़ा पड़े संगेड़े के निया चेम विचार करोजू के मारू यंतिम लग्ष। मारू यंतिम घर आज से। आज हूं कोक ने मुखवायों सुकाल मने कोक आज रिते मुखवायों से। यह वह विचार कोई दी वहराग्य भूमी उपर थे वह सम्शान नी भूमी उपर। आपड़े जने लाइन ग्या होगे। निया कोई दी विचार हो कि नहीं। मारे हीक्ति रहे जाओ अलुष। नियार रहे है थे हो। जयां व्यक्तिने हाचो वहरागय उपण थाए जयाती व्यक्तिनी बुद्धी खुले ही शम्शान निंदरे उपा उपाई आपड़ा विचारों हूं आलता हो। कि वट्से उपार उपाई होगी। मेरे भात उम्मा होवी। अनि वीचारतों पासो ही जो क्या रहा गर्दनी हाथ जोड़े नापने हाथ जोड़े हमजी जाओ ने तुम्हें विधाय यो आए थी। अनि एनोंस्मेंट करें के आय समय आय नाय बैसनोन अब दूराख्यों से त्यारे पास आओ जोड़े जगत्ती छूटोए तो आवा विचारों नों सागले उपरिशे सहारी नवा वरश्य अन्दर